Namsakar dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं वो है दोस्तों फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में निकली Forester और फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसीज। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए इस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाले हैं। जैसे दोस्तों कौन-कौन इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है, आपकी पोस्ट वाइज जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है वो क्या होनी चाहिए, उसके बाद में आपकी जो हाइट कितनी होनी चाहिए, आपका फिजिकल टेस्ट कैसा होगा, आपका सिलेक्शन प्रोसेस और आपका मेडिकल, पूरी जानकारी हम आपको दोस्तों डिटेल में देने वाले हैं। तो वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा, वीडियो लास्ट तक देखते रहिएगा, वीडियो बहुत ही काम की है आपके। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट होगी आपसे कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों हम इस समय हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की official website पर और यहाँ पर हम आपके लिए ये जो भर्ती निकली हुई है इसका Official Notification भी एक बार हम आपको दिखा देते हैं। पूरा का पूरा Official Notification मेरे पास में है। इसका लिंक मैं दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप चाहें तो इसका एक एक जो पॉइंट है उसको ध्यान से पढ़ के और इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। फिर भी आपको फॉर्म फिलअप करने में अगर कोई भी परेशानी आती है तो हमसे आप कमेंट करके फॉर्म कैसे फिलअप करना है पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन से पदों पर भर्ती निकली है उसकी हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं recruitment forester and forest guard, यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में ये जो दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो पूरी की पूरी निकल कर आपके सामने आ जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस जो भर्ती की एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं 29 सितंबर 2020 से और 20 अक्टूबर 2020 के बीच में जो है वो इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने शुरू हो चुके हैं, ठीक है। तो आज है दोस्तों 1 अक्टूबर और 29 सितंबर से इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं जो कि 20 अक्टूबर 2020 तक चलेंगे। उसके बाद में दोस्तों हम आपको लेके चलते हैं इसकी official website पर, जहां से दोस्तों मैंने ये नोटिस के लिए डाउनलोड किया है। तो यह है इस भर्ती का नोटिस जो कि मैंने यहाँ से दोस्तों इनके official website से डाउनलोड करके रखा हुआ है। हम आपको पूरी की पूरी जानकारी देने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें दोस्तों कि ये जो वेबसाइट है वो चंडीगढ़ की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की official website है। यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल रेगुलर बेसिस पे परमानेंट जॉब के लिए वैकेंसीज निकली हैं Forester और फॉरेस्ट गार्ड की। तो पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो यहाँ से दोस्तों शुरू करते हैं। आपका जो सबसे पहले आपकी दोस्तों जो एज लिमिट है वो 18 साल से 37 साल तक दी गई है। अगर आप 18 साल से 37 साल के बीच में हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में as per government rule SC और ओबीसी वालों के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है वो अपर एज लिमिट में जो रिलैक्सेशन मिलता है वो भी मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों आपके बारे में हम बता देना चाहते हैं कि यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस, उसके बाद में जो भी पूरी जानकारी हम बता दें, ठीक है। तो ये देखेंगे आप दोस्तों यहाँ पर ये जो नीचे डिटेल्स दी गई है, ये डिटेल दी गई है आपके लिए Forester यानी कि फॉरेस्ट ऑफिसर। उसके बाद में दोस्तों हम आपको फॉरेस्ट गार्ड के लिए क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है पूरी की पूरी हम आपको बताने वाले हैं। तो Forester के लिए दोस्तों जिनका फिजिकल प्रोसेस होगा वो हाइट आपकी ली जाएगी दोस्तों 163 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 79 सेंटीमीटर और आपका जो वॉक 25 किलोमीटर की आपकी जो वॉक होगी दोस्तों आपको चार घंटे में मतलब पूरी करनी होगी। तो 25 किलोमीटर की आपकी पैदल चाल होगी यहाँ पे, जो कि आपको चार घंटे में पूरी करनी होगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट होगी, Forester के लिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पर फॉरेस्ट ऑफिसर के लिए। इसके बाद में हम बताएंगे आपको फॉरेस्ट गार्ड के लिए। और फीमेल के लिए चेस्ट दोस्तों होगा 74 सेंटीमीटर और वॉक 14 किलोमीटर इन फोर आवर्स, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे essential qualification for the post of forest guard. तो फॉरेस्ट गार्ड में अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना जरूरी है। सॉरी दोस्तों, मैं आपको Forester और मतलब जो फॉरेस्ट ऑफिसर है इसकी क्वालिफिकेशन बताना भूल गया, तो मैं इसकी क्वालिफिकेशन आपको बता देता हूँ। इसके लिए भी दोस्तों आपके लिए जो है वो टेन प्लस टू पास होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप टेन प्लस टू पास हैं और आपके पास में आईटीआई है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हम चलते हैं दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड की तरफ। फॉरेस्ट गार्ड में अप्लाई करने के लिए आपके पास में टेन प्लस टू का जो है वो सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, आपको मतलब इंटरमीडिएट पास होना ज़रूरी है और आपकी जो एज लिमिट है वो अट्ठारह साल से सैंतीस साल के बीच में होनी ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपका हम फिजिकल के बारे में बता देते हैं कि आपकी हाइट की ज़रूरत कितनी होगी। हाइट आपकी जो दोस्तों होगी वो 163 सेंटीमीटर फॉर मेल के लिए होगी, 79 सेंटीमीटर चेस्ट होगा। उसके बाद में आपका जो 25 किलोमीटर के जो आपकी वॉक होगी वो चार घंटे में आपको पूरी करनी होगी। वहीं दोस्तों फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट, चेस्ट इनका 74 सेंटीमीटर और इनकी जो वॉक होगी यानी कि जो फिजिकल टेस्ट होगा वो 14 किलोमीटर होगा दोस्तों, चार घंटे में इनके लिए इसको पूरा करना होगा, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेल दी गई है इस भर्ती से रिलेटेड, तो अगर आपके लिए कोई भी डाउट है तो आप इस नोटिस के लिए पढ़ लें और इस नोटिस को समझ लें। उसके बाद में ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस भर्ती के लिए आप अप्लाई करें। इस भर्ती के दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे उनतीस सितंबर 2020 से और 20 अक्टूबर 2020 के बीच में इसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होने हैं, जो कि दोस्तों ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, क्योंकि आज है एक अक्टूबर और इस भर्ती की जो ऑनलाइन फॉर्म है वो उनतीस सितंबर से ही स्टार्ट हो चुके हैं। उसके बाद में दोस्तों बीस अक्टूबर 2020 तक इस भर्ती के जो है वो ऑनलाइन फॉर्म आप भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ अगर और मिलता है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि please keep the details ready with you before clicking the online application form. तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने से पहले आपके पास में कौन-कौन सी डिटेल्स होनी ज़रूरी है, तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं।
Personal demographic details including date of birth and nationality, ठीक है। उसके बाद में मोबाइल नंबर, और मोबाइल नंबर के बाद में दोस्तों आपके पास में personal email ID, reservation category details, उसके बाद में soft copy of stand photograph and signature, ठीक है। अगर आपके पास में ये चीज़ें आपको हैं तो आप अप्लाई करने के लिए जा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको इनकी official website पर ले जाकर हम एक चीज़ और दिखा देना चाहते हैं कि यहाँ पर जो पोस्ट हैं दोस्तों वो Forester की टोटल छः पोस्ट हैं और फॉरेस्ट गार्ड के यहाँ पर दोस्तों चौदह पोस्ट हैं, जो कि दोस्तों जनरल के लिए आठ, एससी के लिए चार और ओबीसी के लिए दो हैं, टोटल चौदह पोस्ट। और Forester के लिए पाँच जनरल को और एक एससी के लिए यहाँ पर पोस्ट दी गई। तो चौदह प्लस छः यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो भर्ती है वो केवल बीस पोस्ट के लिए भर्ती है, जिसमें से चौदह फॉरेस्ट गार्ड और छः फॉरेस्ट ऑफिसर की भर्ती निकली हुई है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक चीज़ और बता देना चाहते हैं कि अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका लिंक है दोस्तों F W D C H D dot in, ये इसकी official website है दोस्तों। यहाँ से जाकर आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ये टाइप करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से दोस्तों जो है वो इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। उसके बाद में आपके लिए recruitment forest and forest guard पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से जो है वो वेबसाइट खुल के सामने आ जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म पर क्लिक कर देना है तो आपके सामने जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस है वो आपके सामने खुलकर सामने आ जाएगा और यहाँ से आप इसमें भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। तो आपको अप्लाई कैसे करना है आप समझ चुके होंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी आपके लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।